नोएडा-ग्रेनो मेट्रो हुई फेल और तीन घंटे जूझते रहे यात्री। noida और greater noida के बीच चलने वाली एक्वा लाइन मेट्रो बुधवार को बाधित रही। एटीएस सिस्टम फेल होने की वजह से ये काफी समस्या हुई और इसकी वजह से सिग्नल सिस्टम में खराबी आ गई। ऑटोमेटिक सिस्टम फेल होने से ट्रेनों को मैनुअल चलाना पड़ा। इससे यात्रियों को गंतव्य तक पहुंचाने पहुंचने में घंटों जूझना पड़ा। यात्रियों ने ट्विटर पर जमकर विरोध भी जताया। वहीं तकनीकी खराबी के कारण ट्रेनों के पांच फेरे रद्द करने पड़े। एक्वा लाइन पर metro automatic train supervision system के फेल होने से सिग्नल में खराबी आ गई। ये समस्या दोपहर एक बज के बीस मिनट में हुई, जब आने की बात यात्रियों ने बताई। इसके करीब एक घंटे के बाद सिस्टम में सुधार भी हुआ, लेकिन यात्रियों का कहना था कि सिस्टम शाम तक खराब रहा। इस संबंध में एनएमआरसी के अधिकारियों का कहना है कि ये सिस्टम एक बजकर चालीस मिनट में दोपहर में खराब हुआ था और शाम चार बजकर चालीस बजे तक ये इसमें सुधार कर लिया गया। ऑटोमेटिक सिस्टम फेल होने के बाद ट्रेनों को मैनुअल तरीके से चलाना पड़ा और इस वजह से ट्रेनों की रफ्तार 25 किलोमीटर प्रति घंटा तक आ गई। जैसे ही मेट्रो का ऑटोमेटिक सिस्टम फेल हुआ, कुछ देर के लिए मेट्रो जहां तक जहां की तहां थम गई। सिस्टम फेल होने की जानकारी उच्च अधिकारी को उच्च अधिकारियों को दी गई। इसके बाद उनसे मैनुअल तरीके से ट्रेन चलाने की अनुमति ली गई। फिर ट्रेन धीरे धीरे चलाई गई और उससे यात्रियों की परेशानी भी दूर हुई।